हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Desi Kitchen Desi Recipe में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ब्रेड और आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो यहाँ पे देखिए हमने ब्रेड को बॉईल कर लिया है और इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। आप एक बार इसे बना के ट्राई ज़रूर करिए, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए हम इसे देखिए कद्दूकस कर लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज और डाल देंगे इसमें हरा धनिया, हरी मिर्च और इसमें हम अदरक डाल देंगे। आप इसमें थोड़ा सा लहसुन को भी कूट के डाल सकते हैं। और इसमें हमने डाल दिया है स्वाद के अनुसार नमक। ऊपर से डालेंगे हम इसमें थोड़ा जीरा और धनिया का पाउडर, इसमें थोड़ी काली मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसमें हम डाल देंगे चाट मसाला और इसे बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, जो इसकी स्टफी है ना, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। ऐसे भी खाने में आप चाहें तो ऐसे भी इसके रोल बना के खा सकते हैं। और मैं इसे ब्रेड से के साथ इस्तेमाल कर रही हूँ, तो मैं इस स्टफी को तैयार कर ली हूँ। और अब हम यहाँ पे लेंगे ब्रेड और ब्रेड के ना दोनों साइड में जो स्टफी हमने बना के तैयार किया था इसे हम दोनों तरफ से लगा देंगे, अच्छे से लगा देंगे। इसका लेयर बना के बिल्कुल पतला भी ना रहे और बहुत ज़्यादा मोटा भी लेयर ना रहे, ऐसे हम लगाएंगे। और इसे हम पलट के दूसरी साइड भी लगा देंगे। सिर्फ एक ही साइड नहीं लगाना है, दोनों साइड पलट के लगा देना है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। ब्रेड के तो कोई भी recipe recipe बहुत ही अच्छी लगती है। तो देखिए हमने लगा दिया है, ऐसे करके हम सारे ब्रेड में लगा देंगे। और इसका जो बीच से है ना, वो लंबे में हम इसके बीच से हिस्से काट देंगे, लंबे लंबे पीसेस में। ब्रेड थोड़ा और बड़ा होता है तो थोड़े और बड़े बड़े पीसेस होते हैं। ये ब्रेड थोड़ा छोटा था तो इसके पीसेस छोटे छोटे ही हुए हैं। तो देखिए बिल्कुल हम ऐसे ही काट के और सारे ब्रेड को तैयार कर लेंगे लगा के। तो हमने यहाँ पे देखिए तैयार कर लिया है। चलिए अब हम इसको नेक्स्ट फ्राई करने के प्रोसेस में चलते हैं। तो पहले हम एक बाउल में यहाँ पे ले लेंगे मैदा और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसमें थोड़ी काली मिर्च भी डालेंगे। हमने काली मिर्च नहीं डाला है, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, आप ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ पे देखिए हम इसका एक घोल बना के तैयार कर लेंगे। घोल हमारा ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे बेसन का इस्तेमाल ना करके आप ये मैदे का इस्तेमाल करिए, इससे बहुत ही टेस्टी लगता है। इसका टेस्ट जो है ना वो बढ़ जाता है। और इसको हम अच्छे से कोटिंग कर लेते हैं मैदे में, फिर इसे हम फ्राई करेंगे। तो दोनों तरफ से अच्छे से इसे पलट के हम कोटिंग कर लेंगे और फिर इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो तेल हमारा फ्रेंड गर्म हो चुका है और इसमें डाल देंगे हम फ्राई करने के लिए जो हमने ब्रेड को तैयार किया है। तो बिल्कुल देखिएगा फ्रेंड, ये थोड़ा सा चिपक जाता है, तो उसी हिसाब से आप इसे तेल में एडजस्ट करिएगा ताकि ये चिपके ना। और जब थोड़ा सा पक जाए ना तभी पलटिए, नहीं तो ये चिपका चिपका सा रहेगा, फिर फट जा फट सकता है। तो देखिए हम इसे अच्छे से पलट लेते हैं और दोनों तरफ से हम अच्छे से इसे सेक लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक और फिर इसे हम निकालेंगे। तो फ्रेंड्स ऐसे करके हम सेक लेंगे सारे ब्रेड रोल को। आपने ब्रेड रोल बहुत तरीके से बनाया होगा, एक बार इस तरीके से ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। तो देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, अब इन्हें हम निकाल लेंगे और सारे ब्रेड को हम ऐसे ही करके सेक लेंगे। तो आपको ये recipe बहुत ही पसंद आने वाली है। मुझे तो बहुत ही पसंद आई थी, मेरी फैमिली में भी सबको बहुत पसंद आई थी। आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो देखिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे एक प्लेट में इसे निकाल लेंगे। आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व करिए, खाने में वाकई टेस्टी बहुत ज़्यादा है। तो इसे हम ग्रीन चटनी के साथ या टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इसे सारा प्लेट में निकाल लिया है। देखिए हमने जितने भी बनाए थे प्लेट में निकाल लिए हैं और इसे गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करिए और तारीफ़ें तो बहुत ही ले जाइए। ये तो हंड्रेड परसेंट आप जिसे भी बना के खिलाएंगे वो आपकी बहुत ही तारीफ़ करने वाला है। तो देखिए हो गया है रेडी और हम यहाँ पे ले लेते हैं ग्रीन चटनी और टमाटो केचप भी हम ले सकते हैं। आप किसी के साथ सर्व करिए और खाइए और आनंद लीजिए। बारिश का मौसम भी चल रहा है, सभी को बहुत ही अच्छा लगने वाला है। तो बनाइए फ्रेंड्स और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और प्लीज़ एक बार मैं फिर बोलूँगी, मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो like, subscribe and comment share करके ज़रूर जाइए।